हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने paytm में ऑटोमेटिक पेमेंट, जो आपने कोई ऑटोमेटिक पेमेंट लगा रखी है, उस ऑटोमेटिक पेमेंट को आप कैसे स्टॉप कर सकते हैं, कैसे बंद कर सकते हैं, यही सब कुछ इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए आप अपने paytm में ये ऊपर ये थ्री डॉट बने हुए हैं, ये मेरा लोगो है, यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। और इसके बाद ये आप पेज को जैसे ही थोड़ा सा ऊपर की ओर करेंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा पेमेंट सेटिंग का। ये पेमेंट सेटिंग पर क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पर ये देखिए सबसे ऊपर ही ऑप्शन है UPI and link bank account, इस ऑप्शन पर आप क्लिक कर दीजिए। और मेरे paytm में ये चार बैंक ऐड हैं। आपको यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन मिलेगा यूपीआई ऑटोमेटिक पेमेंट, और ये देखिए यूपीआई ऑटोमेटिक पेमेंट, इस ऑप्शन पर आप क्लिक कर दीजिए। और जिसकी भी आपने ऑटोमेटिक पेमेंट लगा रखी है, जैसे मैंने ये मेरी Netflix की ऑटोमेटिक पेमेंट लगी हुई है, ये देखिए सबसे ऊपर ये ऑटोमेटिक लिखा हुआ है, Netflix की पेमेंट लगी हुई है ऑटोमेटिक 149 का ये ऑटोमेटिक पेमेंट होती है Netflix की। और आपकी जो भी होगी यहाँ पर आ जाएगी। ये थ्री डॉट पर आप क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर ये कैंसिल पेमेंट का ऑप्शन है, यहाँ पर ये कैंसिल पेमेंट पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पर आप उस बैंक का यूपीआई पिन डाल दीजिए। ये मैंने paytm बैंक से पेमेंट की थी, paytm बैंक की लगी हुई थी ऑटोमेटिक पेमेंट। और यहाँ पर आप अपना यूपीआई पिन डाल दीजिए। ये मैं अपने paytm बैंक का यूपीआई पिन डालूंगा। और उसके बाद ये सही के निशान पर क्लिक कर दीजिए। और ये देखिए हमारी कैंसिल ऑटोमेटिक पेमेंट, ये हमारी Netflix की पेमेंट कैंसिल हो गई है। अब ये 149 मेरे अकाउंट से नहीं कटेंगे। इस तरह से आपने जो भी ऑटोमेटिक पेमेंट लगा रखी है paytm में, उसको आप कैंसिल कर सकते हैं। और ये देखिए यहाँ पर ये कैंसिल आ रहा है, पहले यहाँ पर ऑटोमेटिक आ रहा था। और ये मैं आपको थ्री डॉट पर भी क्लिक करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर कैंसिल का ऑप्शन आ रहा था, लेकिन अब कैंसिल का ऑप्शन नहीं आएगा। और ये देखिए इस तरह से आप अपनी paytm में ऑटोमेटिक पेमेंट को कैंसिल कर सकते हैं।